हेलो फ्रेंट्स गुड इवनिंग वेल्कम बैक तो मैं चैनल तो सबसे वेला आप सभी को मेरा प्यार बना नमस्कार में नाम प्रियंका और स्वागत करती हूं आपका एक वेर्फिट से अपने नए व्लॉग में तो फ्रेंट्स आज मैं अपने व्लॉग के स्टार्टी करें यूनी के टाइम से और मैं हूँ उत्राखन के खुब सूरत जिले टिहरी के खुब सूरत से गाउं अमोली में तो यह देखे आजकल मैं आ रख्यूं पहाड़ों की तरफ अपने मायके में तो जैसे कि आप जानते ही हैं और अभी हम हैं खेत में तो क्यूंकि आजकल आ रख हेमा और हम मिल रहे हैं पूरे 10 साल बाद तो हाय करो मेरी यूटूब फैमली को तो यह देखिए बहुत टाइम बाद मिले हम और हमने काफी गपे बिमार ली अभी तक बहुत बाते करी हमने तो चलिए चलते हैं तोड़ते हैं आम और मैं यह आम तोड़ेगी और मैं इसके बनाओंगे आम की चटनी और इसको दूंगी करने के लिए सारे के सारे तो करने हैं इन फेतों में और इन पहाड़ों में जो मज़ा है वो कहीं नहीं है चलिए अब चलते हैं घर यह नहीं है चलो शुब करन कते हैं आब couple यह हैं तोड़ों में पहाड़ी ब चल्ड़ का लिए फिक चलते हैं आम की अपल की का उल्क बेग हैझ टू़ों में ख knowing क्यों बधावा बहती हैं झाल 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 तो फ्रेंट्स मैं लेके आई थी कच्छे आम तोड़के तो ये देखे मैंने कट कर लिया यहां पर प्याज और आम को इस तरीके से और यहां पर हरी मिर्च और यह है फ्रेस पुदीना तो वाव ती खुजबू अच्छी आरिया ने इसकी मन कर रहा ऐसी खा जाओं तो ये द तो ये देखिए वाव मेरा मन अभी से कर रहा है कि अभी खालो में इसको ऐसी तो ये बन के होगी टेट चट्नी रेड़ी और आज है हस्बन जी का बर्थडेई तो मैंने सुचा थोड़ी सी पकोडिया बना ली जाए और चट्टी तो वैसे भी बनी हुई है तो चाहिए वो यहां पर नहीं है बट हमने फिर भी उनका बर्थडेई थोड़ा बहुत सेलिब्रेट किया है तो ये देखिए हम बना र अब मैं तलना तलना स्टार्ट कर दिया है मैं इनको पापा का बाइंगे बन गया पापा का बाइंगे तो गाइज आज का दिन में बहुत स्पेशल था क्योंकि आज मैं बहुत दाइम बात अपनी फ्रेंड से मिली तो करते हूं आज का व्लोग यहीं पर एंड और मिलती हैं आपके एक नए व्लोग के साथ तो तब तक अपना ख्याल रखिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए और हम से मुस्कुराते हुए रहिए इसी के साथ जद्दे बूमी उत्राखन बाबाई टेक क्यार